क्या आप जानते हैं बसा औकात गाड़ी में सफ़र के दौरान उल्टियाँ क्यों आती हैं? सफ़र करते वक्त चक्कर आने या उल्टी आने की वजह यह समझी जाती है कि सफ़र के दौरान दिमाग को जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों से मुतज़ाद मालूमात मिल रही होती हैं। मज़ीद जानने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें और घंटी के बटन को दबाएं ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। जब आप पैदल चलते हैं तो आपकी आंखें, टांगें, पाँव, बाजू और आपके कानों के अंदर मौजूद बैलेंसिंग का निज़ाम सब दिमाग को ये इंफॉर्मेशन देते हैं कि आप हरकत में हैं। इसके बरक्स अगर आप बस में सफ़र कर रहे हों तो आपके कानों के अंदर मौजूद बैलेंसिंग का निज़ाम दिमाग को ये बतला रहा होता है कि आप हरकत में हैं, ताहम आपकी आंखें बस के अंदर हर चीज़ को साकन देखती हैं। आपका जिस्म दिमाग को ये बतलाता है कि आप एक सीट पर बैठे हैं, यानी साकिन हैं। इस तरह के मुतज़ाद सिग्नल से दिमाग कंफ्यूज हो जाता है और मैदे को उल्टी सीधी हदायत भेजने लगता है। आपको चक्कर और वॉमिटिंग सिर्फ इसी वक्त आते हैं जब आप तेज़ी से तब्दील होते मंजर पर तवज्जो मरकूज़ करने की कोशिश करते हैं। अगर आप गाड़ी के पर्दे बंद रखें और बाहर के मंजर पर तवज्जो ना दें तो ना चक्कर आएंगे और ना ही वॉमिटिंग। असल वजह यह है कि आपका रेटिना और दिमाग इतनी तेज़ी के साथ इमेज को प्रोसेस नहीं कर पाते और जब आप जहन पर जोर डालते हैं, यानी कि अपने दिमाग को ऑप्टिमम लेवल से ज़्यादा पर ले जाने की कोशिश करते हैं, तो दिमाग अपनी सलाहियत से आगे काम करने से इनकार की सूरत में आपका सर चकरा देता है और आप उल्टी करने लग जाते हैं। इसलिए जब भी सफ़र करें तो बाहर की तरफ अपनी नज़रें मरकूज़ ना करें। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।